Hello friends, welcome to my SPD online study. दोस्तों देखिए यहाँ पे जो वोकैबुलरी का जो सीरीज चल रहा था उसका पार्ट सेवन हो रहा है। अगर पीछे का क्लास आप नहीं देखे हैं, जो भी पीछे आपका part-1 part-2 ये सब दिया हुआ है उसे जाकर आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर synonyms part-7 है, स्पेशल फॉर डिफेंस के लिए, जो आपके एग्जाम में प्रीवियस ईयर के जो भी पूछे गए हैं वो इंक्लूड है इसमें, और जो भी पूछे जाने वाले जाने की संभावना है वो सारे इसमें इंक्लूड है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे आपका जो कंटेंट है, यहाँ पर इंग्लिश का Mock test भी कराया जाता है, Physics का Mock test भी कराया जाता है, इंग्लिश का वोकेबलरी भी हो रहा है, Physics का टॉपिक वाइज भी हो रहा है, मोशन स्ट्रेट लाइन का हो रहा है वहाँ पे, और इंग्लिश का टॉपिक वाइज भी, जैसे प्रीपोजिशन हो गया, वोकैब हो गया, ये सारे आपके कराए जा रहे हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का synonyms part-7। देखिए बोल रहे हैं यहाँ पर choose the best expression of the following word. यहाँ पर बेस्ट एक्सप्रेशन हम लोग को चूज, चूज करना है। तो देखिए एंटीसिपेट, एंटीसिपेट का क्या होगा इसमें, एंटागोनिज्म होगा, एक्सपेक्ट होगा, या एक्सेप्ट हो गया, या अल्टरनेट होगा। तो देखिए यहाँ पे जो इसका जो आंसर है वो होगा बी, एक्सपेक्ट होगा। एक्सपेक्ट मीन्स होता है आशा करना, यानी इसका और भी होता है, इसका हो जाएगा प्रोफेसी भी होता है, P R O P H E S Y, prophecy भी होता है। एक मिनट आप लोग, इसका आपका प्रोफेसी भी हो जाएगा, P R O P H E S Y, prophecy भी हो जाएगा। या इसका एक और होता है foretell, F O R E four T E double L, foretell. Antagonist का, एंटीसिपेट का हो गया प्रोफेसी या फोरटेल। एंटागोनिस्ट का होता है विरोध करना यानी प्रोटेस्ट करना, P R O T E S T, P R O T E S T, इसका प्रोटेस्ट भी हो सकता है। एक्सेप्ट मीन्स आपको पता है, और आपको अल्टरनेट मीन्स होता है यानी अल्टरनेट, यानी एक एक दिन बीच करके। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नेक्स्ट synonyms ट्रीमेंडस। ट्रीमेंडस का क्या होगा, ऑसम होगा, रिमार्केबल होगा, कंसिडरेबल होगा या डेंजरस होगा। देखिए इसका जो होगा ट्रीमेंडस का जो होगा आपका जो होगा वो होगा आंसर डी होगा। अब कैसे होगा, देखिए ट्रीमेंडस का होगा डेंजरस भी होता है, और इसका डोलफुल भी होता है, D O L E dole F U L doleful भी होगा। इसका मतलब लार्ज, लार्ज अमाउंट भी होता है इसका, ट्रीमेंडस मीन्स होता है लार्ज अमाउंट। इसका एक्सेसिव भी हो जाए, E X C E double S I V, excessive means ज़्यादा। ट्रीमेंडस का डेंजरस भी हो सकता है, डोलफुल, एक्सेसिव भी हो सकता है। ऑसम आपको पता है, रिमार्केबल, रिमार्केबल मीन्स होता है असाधारण यानी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, और कंसिडरेबल मीन्स होता है काफ़ी या महत्वपूर्ण। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। देखिए Meticulous, M E T I C U L O U S, meticulous का, मेटिकुलस का क्या होगा? करेक्ट होगा, क्लीन होगा, मेथोडिकल, मेथोडिकल होगा या केयरफुल होगा। देखिए मेटिकुलस का हो जाएगा हम केयरफुल। देखिए मिट्टी, आप इसे ट्रिक से भी याद कर सकते हैं, मिट्टी मेटिकुलस का हो जाएगा केयरफुल। तो मिट्टी, मिट्टी में जब हम, हम लोग जब खेलते हैं तो बहुत सावधानी से खेलना पड़ता है, यानी बहुत केयरफुल कर, केयरफुल होकर खेलना पड़ता है, यानी कि पैर में कुछ हो ना जाए, तो उसे वो मेटिकुलस का आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, इसका हो जाएगा केयरफुल। और मेथोडिकल मीन्स होता है इसका orderly, A O R D E R L Y, orderly means होता है व्यवस्थित। क्लीन आपको पता है, करेक्ट का होता है rectify, R E C T I F Y, rectify. चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं अपना 90 नंबर एबॉन्डेंट। एबॉन्डेंट का क्या होगा? रेक्टिफाई होगा, प्लेंटीफुल होगा, सिग्निफिकेंट होगा या वाइब्रेंट होगा। तो इसका जो होगा एबॉन्डेंट मीन्स होता है प्रचुर मात्रा में, यानी इसका होगा प्लेंटीफुल, प्लेंटीफुल होगा। और देखिए यहाँ पे जो एक और हो सकता है बॉन्टियस भी हो सकता है, B O U N T E O U S, bounteous भी हो सकता है, B O U N T E O U S, bounteous. Rectify means correct आपको पता है, सिग्निफिकेंट मीन्स होता है महत्वपूर्ण, और वाइब्रेंट मीन्स होता है full of energy, full of E N E R G Y, full of energy. तो आपको पता होगा एबंडेंट का क्या होगा, प्लेंटीफुल। रेक्टिफाई का करेक्ट, सिग्निफिकेंट मीन्स आपको पता है, इंपॉर्टेंट और वाइब्रेंट मीन्स होता है फुल ऑफ एनर्जी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं आपका synonyms हो गया एक्वाइंट। एक्वाइंट का क्या होगा? एराउज होगा, इंट्रोड्यूस होगा, अपॉइंट होगा या एक्वायर होगा। एराउज मीन्स, एक्वाइंट मीन्स होता है परिचित, तो इसका होगा परिचय कराना यानी इंट्रोड्यूस। और देखिए यहाँ पे एराउज जो है, एराउज मीन्स होता है जगाना यानी wake up, W A K E wake U P wake up. और आपका जो अपॉइंट मीन्स होता है नियुक्त करना यानी नॉमिनेट करना, और एक्वायर मीन्स होता है रिसीव करना, R E C E I receive करना, ऑब्टेन करना, प्राप्त करना, गेट हो सकता है इसका। तो देखिए आपको एक्वाइंट का पता होगा, A C Q U A I N T, acquaint का क्या होगा, इंट्रोड्यूस होगा, आपका आंसर जो होगा वो बी सही है। और एराउज मीन्स आपको पता है वेकअप यानी जगाना, अपॉइंट मीन्स नियुक्त करना, इस, इसका हो जाएगा नॉमिनेट करना, और एक्वायर मीन्स होता है रिसीव, ऑब्टेन और गेट। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं अपना, नेक्स्ट देखते हैं one word substitution. One word substitution में आपको बत-, देखना है कि इसमें वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कौन सा, मतलब इसका देखिए हिंदी भी लिखा हुआ है और इसका इंग्लिश भी है, जिससे आपको कोई भी कठिनाई, कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़े। आप आराम से इसे, इसका हिंदी भी, जब तक आपको हिंदी अगर पता चल जाएगा तो आप आराम से वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन और इंडिया फ्रेज याद कर सकते हैं। तो फ्लॉक का क्या होगा, F L U K E, fluke means होता है आकस्मिक सफलता, यानी स्ट्रोक ऑफ गुड लक, यानी अचानक से कहीं सफलता आपको मिलता है उसे बोलते हैं फ्लॉक। इसको फ्लूक भी बोल, फ्लूक मीन्स होता है आकस्मिक सफलता, इसका होगा stroke of good luck. Next हम लोग देखते हैं हाइपोकेंड्रिया। हाइपोकेंड्रिया का, हाइपोकॉन्ड्रिया का होगा काल्पनिक बीमारी, काल्पनिक में इमेजिनरी एलिमेंट्स। तो इसका हाइपोकॉन्ड्रिया का हाइपो हाइपोकॉन्ड्रिया का होगा काल्पनिक बीमारी, इसका हो जाएगा इमेजिनरी एलिमेंट्स। और फ्लूक का हो जाएगा आकस्मिक सफलता, इसका हो जाएगा stroke of good luck. Next हम लोग देखते हैं इंसेंडियरी। इंसेंडियरी मीन्स होता है जो आग या गुस्सा भड़काए, जो वैसे लोग जो आग और गुस्सा भड़काते हैं। Design to cause fire, design to cause fire likely to cause violence, violence. तो इंसेंडियरी का हो जाएगा जो आग या गुस्सा भड़का, इसका हो जाएगा डिजाइन टू कॉज फायर या likely to cause violence. Next हम लोग देखते हैं फोर नंबर मास्केयर। मास्केयर में होता है भीषण नरसंहार, यानी killing of large number of people, यानी लार्ज नंबर ऑफ पीपुल में का जो किल होता है उसी को बोलते हैं massacre. M A M A double S A C R E, massacre में होता है भीषण नरसंहार, killing of large number of people. Next हम लोग देखते हैं मेटिकुलस। देखिए वहाँ पर मेटिकुलस आपका synonyms था और मेटिकुलस का यहाँ पे मेटिकुलस में होता है निपुण, यानी very particular, very particular about small details, very particular about small details, meticulous का हो जाएगा very particular about small details. तो देखिए आपका synonyms हो गया और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट चलते हैं अपना idiom phrase पे। तो चलिए हम लोग idiom phrase पे चलते हैं। idiom phrase का हो गया, देखिए यहाँ पे आपका synonyms हो गया, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गया, और देखिए यहाँ पे idiom phrase है। idiom phrase में keep the ball rolling, keep the ball rolling का होता है जारी रखना। एक minute, keep the ball, keep the ball rolling, rolling का हो जाएगा जारी रखना, यानी to maintain the progress of a project और ए प्लान, यानी किसी भी प्रोजेक्ट और प्लान में उसका काम जारी रखना, उसी को बोलते हैं keep the ball rolling. Next हम लोग देखते हैं man of letter. Man of letter means होता है विद्वान आदमी, learn person. Man of letter का क्या हो जाएगा, विद्वान आदमी, इसका हो जाएगा लर्न पर्सन। तो देखिए यहाँ पर keep the rolling, keep the ball rolling यानी जारी रखना, to maintain the progress of a project और प्लान। और नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मैन ऑफ लेटर, इसका हो जाएगा लर्न पर्सन। देखिए मैन ऑफ लेटर आप ट्रिक से भी याद कर सकते हैं। लेटर, लेटर कौन पढ़ सकता है, जो विद्वान हो, ऐसे आप ट्रिक से भी याद कर सकते हैं। विद्वान आदमी इसको होता है लर्न पर्सन। आप कीप द बॉल रोलिंग, जैसे आप एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं और उसमें लगे हुए हैं, मतलब आप उसको छोड़ नहीं रहे हैं, तो उसी बोलते हैं कीप द बॉल रनिंग, यानी जारी रखना कंटिन्यूअसली। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं idiom phrase at a pinch. At a pinch का क्या होगा, एट अ पिंच मीन्स होता है समस्या में होना, यानी in a trouble, in a trouble हो जाएगा। एट अ पिंच का हो जाएगा समस्या में होना, इन अ ट्रबल। नेक्स्ट हम देखते हैं four number break the ice. Break the ice का क्या होगा, चुप्पी तोड़ना, to start a conversion, to start a converse conversation. Next हम लोग देखते हैं Idiom phrase stand on one's own legs यानी आत्मनिर्भर होना, to be self independent, to be self dependent यानी आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भर होना। जैसे हम लोग का आजकल जो इंडिया में चल रहा है, जो मोदी जी ऐलान किए हैं कि हम लोग को आत्मनिर्भर बनना चाहिए, आत्मनिर्भर भारत, उसे बोलते हैं stand on one's own legs यानी आत्मनिर्भर होना, to be self in self dependent. Next हम लोग देखते हैं यमन सर्विस। यमन सर्विस का होता है अति उत्तम, एक्सीलेंट वर्क। यमन सर्विस का हो जाएगा अति उत्तम यानी excellent work. Stand off, stand on one's legs का हो जाएगा आत्मनिर्भर होना, टू बी सेल्फ डिपेंडेंट, और यमन सर्विस का हो जाएगा अति उत्तम यानी एक्सीलेंट वर्क। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसमें से देखिए find the incorrectly spelled word, इसमें से जो वर्ड गलत है उसको फाइंड करना है। तो देखिए इसमें से कौन सा सही है और कौन सा गलत है आपको इसमें से फाइंड करना है। तो देखिए यहाँ पे जो विजिबिलिटी होगा, रेस्टोरेंट होगा, नॉसेंस होगा, नॉसियंस होगा या कोलाबोरेट, कोलाबोरेट होगा। तो देखिए यहाँ पे वीडियो को पॉज कीजिए और देखिए इस यहाँ से कौन सा जो वर्ड है वो गलत है। तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा वो वन होगा। विजिबिलिटी में देखिए एक एल होता है, V I S I B I L I T Y होता है, V I S I B I L I T Y, visibility. Visibility restaurant का आपका सही है, नॉसियंस का सही है और कोलाबोरेट का सही है। देखिए आप ये सारे वर्ड याद कर लीजिए, सारे आपको इंपॉर्टेंट वर्डिंग कराया जा रहा है। अगर आपके एग्जाम में हो जाए, आ जाए तो फिर आपको पछताना ना पड़े कि नहीं ये वीडियो नहीं देखे हैं या फिर हम याद नहीं किए। कहीं से भी याद कीजिए लेकिन आप याद कर लीजिए क्योंकि मिस स्पेल्ड वर्ड आपका एक आता ही है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं find the incorrectly spelled word. देखिए वही है, वैक्यूम होगा, टेलीग्राम होगा, सबसीक्वेंस होगा या अनटिल होगा। तो देखिए यहाँ पे जो इसमें मिस स्पेल्ड वर्ड जो है यहाँ पे जो है वो है आपका वैक्यूम सही है, टेलीग्राम भी सही है, सब सीक्वेंस भी सही है, लेकिन अनटिल में देखिए U N T I L होता है, U N T I L. चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं find the incorrectly spelled word. फिर हम लोग को इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड फाइंड करना है। टाइफाइड है, ट्रांसलूसेंट है, नाइस है और अल्टेरियर है। तो देखिए यहाँ पे जो है इसका जो इनकरेक्ट है वो है नाइस। नाइस का एन आई ई सी ई होता है, नाइस मीन्स भतीजा या भतीजी, या एक और होता है एन आई सी ई, एक एन आई सी ई भी होता है और एक एन आई ई सी ई। तो दोनों में देखिए आप दोनों याद कर लीजिएगा। एक मिनट इसको अच्छे से लिख देते हैं। एक होगा N I E C E nice होगा और एक होगा N I C E nice. Nice means होता है अच्छा। तो देखिए यहाँ पे आपको पता चल गया टाइफाइड, ट्रांसलूसेंट, नाइस और अल्टेरियर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नेक्स्ट देखिए सुपरिटेंडेंट, सुपरिटेंडेंट का देखिए ये नेवी के एस एस आर में आपका डबल एस एस आर में आया हुआ है superintendent. Committee C O double M I double T E committee, इसमें से कौन सा गलत है उसको आपको फाइंड करना है, ओमिटेड या डेंस। तो देखिए डेंस का जो स्पेलिंग है वो इनकरेक्ट है। डेंस का होता है D E N S E, dense means होता है सघन, जो आप साइंस में इसका यूज़ करते हैं, तो ये हो गया सघन, D E N S E. Next हम लोग देखते हैं, इसमें से देखना है कौन सा इनकरेक्ट है। कन्वेनियंस होगा, रिहर्सल है, वेंटिलेटर होगा या सीज होगा। तो इसका जो इनकरेक्ट वर्ड है वो आप वीडियो को पॉज कीजिए और देखिए यहाँ पे कौन सा इनकरेक्ट वर्ड है। तो इसका जो इनकरेक्ट है वो है वेंटिलेटर। वेंटिलेटर का V E N T I L A T O R होता है, वेंटिलेटर। वेंटिलेटर का होगा V E N T I L A T O R, यानी एक सिंगल वन एल आता है वेंटिलेटर। रिहर्सल का देख लीजिए, कन्वेनियंस का देख लीजिए और सीज का देख लीजिए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, देखिए यहाँ पे जो word often confuse and misuse, यानी देखिए यहाँ पे जो वर्ड आपका दो को दिया है, एक, एक एक्सेप्ट दिया है और एक एक्सेप्ट दिया है। एक एक्सेप्ट मीन्स होता है स्वीकार करना और एक होता है एक्सेप्ट मीन्स के अलावा। तो देखिए अगर दोनों ही वर्ड देखिए इसका उच्चारण सेम है लेकिन दोनों का मीनिंग अलग है और इसका वर्ड भी अलग है, तो हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसमें एक्सेप्ट होगा या एक्सेप्ट होगा। तो देखिए इसके लिए हम लोग टेन वर्ड यहाँ पर टेन सेंटेंस डाले गए हैं जिसे आप इसको आराम से देख सकते हैं और आराम से समझ सकते हैं। तो देखिए एक्सेप्ट मीन्स होता है स्वीकार करना, इसे देखिए एक्सेप्ट मीन्स होता है स्वीकार करना और एक्सेप्ट मीन्स होता है के अलावा। तो देखिए please dash my sympathise sympathies, तो देखिए प्लीज़ डैश माई सिंपैथीज, इसमें एक्सेप्ट होगा या एक्सेप्ट होगा। तो इसमें देखिए यहाँ पे इसका अर्थ निकले, कृपया मेरी सहानुभूति स्वीकार कीजिए, यानी प्लीज़ मेरा सहानुभूति जो है उसे स्वीकार कीजिए। तो यहाँ पे होगा एक्सेप्ट होगा, A double C E P T, यहाँ पे एक्सेप्ट में ही होगा, एक्सेप्ट ये नहीं होगा क्योंकि के अलावा इसका मीनिंग निकल रहा है। तो यहाँ पे जो सेंस निकल रहा है मीन सेंटेंस का वही राइट होगा, तो यहाँ पे हो जाएगा एक्सेप्ट। तो यहाँ पे आपका जो फर्स्ट का होगा उसमें होगा एक्सेप्ट। आप भी वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से देखिए, क्योंकि जब तक आप प्रैक्टिस नहीं कीजिए तब तक आपका जो एग्जाम में जाइएगा और एग्जाम दीजिएगा तो फिर भी वहाँ पे इनकरेक्ट हो जाएगा। तो पहले आप इस वीडियो को पॉज कीजिए और अपने आप को जांचिए, अपने आप को टेस्ट लीजिए, अपने आप को टेस्ट दीजिए कि क्या हम वाकई में इतना दिन से तैयारी कर रहे थे उसके लायक हैं कि नहीं। देखिए I work every day, I work every day dash Sunday, तो यहाँ पे एक्सेप्ट होगा या एक्सेप्ट होगा, इसमें से एक्सेप्ट और एक्सेप्ट में से आपको फाइंड करना है। तो I work every day dash Sunday, तो एक्सेप्ट संडे या एक्सेप्ट संडे। तो देखिए I work every day, मैं रविवार को छोड़कर सारे दिन काम करता हूँ, हर दिन काम करता हूँ। तो I work every day except E X C E P T होगा, यानी रविवार को छोड़कर, यानी रविवार के अलावा I work every day, मैं प्रतिदिन काम करता हूँ। तो यहाँ पे हो जाएगा एक्सेप्ट। आप भी वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से फाइंड कीजिए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, he has few friends here dash you. यहाँ पे इसमें से दोनों में से आपको फिलअप करना है। तो he has few friends, he has few friends here dash you, तो यहाँ पे एक्सेप्ट होगा या एक्सेप्ट होगा। तो देखिए यहाँ पे जो होगा आपका वो होगा एक्सेप्ट। एक्सेप्ट इसलिए होगा क्योंकि आप इसको पढ़िए, पढ़िए he has few friends here, यहाँ पे आप उसका मतलब उसका कुछ यानी फ्यू यानी कुछ ही फ्रेंड्स हैं सिवाय तुम्हारे, यानी तुम्हारे सिवाय यहाँ पे उसके कुछ ही मित्र हैं। तो इसका जो सेंस निकल रहा है वो निकल रहा है एक्सेप्ट का। तो यहाँ पे जो होगा E X C E P T, E X C E P T, accept हो जाएगा, एक्सेप्ट नहीं होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं four number, we dash his invitation, we dash his invitation, तो एक्सेप्टेड होगा या एक्सेप्टेड होगा। तो देखिए यहाँ पे देखिए वी, आप इसका मीनिंग निकालिए, we accepted his invitation या we accepted his invitation. We मतलब देखिए यहाँ पे होगा हमने उनका निमंत्रण स्वीकार किया, स्वीकार कर लिया, तो यहाँ पे एक्सेप्टेड का सेंस आ रहा है, तो यहाँ पे हम लोग एक्सेप्टेड करेंगे। तो A double C E, A double C E P T E D accepted हो जाएगा यहाँ पर, we accepted his invitation, यानी हम लोगों ने उनका इनविटेशन स्वीकार कर लिया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं I don't trust anyone dash myself, I don't trust anyone dash myself, तो एक्सेप्ट होगा या एक्सेप्ट होगा। तो I don't, I don't trust anyone except myself, तो I don't trust anyone except myself, यहाँ पे इसका देखिए हिंदी निकालिए तो मुझे अपने सिवा किसी पर भरोसा नहीं है। इसका जो हिंदी निकलेगा मुझे मतलब मुझे खुद मतलब अपने सिवा किसी पर भरोसा नहीं है। तो I don't trust anyone except myself, E X C E P T, except myself, यानी मुझे अपने सिवा किसी पर भरोसा नहीं है। तो यहाँ पर इसका जो होगा एक्सेप्ट होगा। देखिए अभी सेंटेंस को पढ़िए, Tom dash our offer and join our company, Tom accept होगा या एक्सेप्टेड होगा। तो टॉम, टॉम होगा accepted, Tom accepted our offer, Tom ने अपना ऑफर स्वीकार किया एंड ज्वाइन our company, और अपना जो कंपनी उसको ज्वाइन किया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सेवन नंबर, देखिए everybody laugh dash Tom, everybody laughed dash Tom, तो एवरीबॉडी लाफ यानी सब कोई हंस रहा था, सब कोई हंस, Everybody laugh, everybody laugh except Tom, यानी टॉम के सिवा यहाँ मतलब जो कोई भी था वो सारे हंस रहा था, मतलब सारे हंस, सारे, सारे कोई मानी सब कोई हंसा। तो इसका Tom except, E X C E P T, Tom except यानी एवरीबॉडी लाफ एक्सेप्ट टॉम, यानी टॉम के सिवा जो भी यहाँ पे थे वो सारे लोग हंसे। तो यहाँ पे देखिए जो मीनिंग निकल रहा है उसी को फील करना है। तो एक्सेप्ट तो होगा नहीं, यानी टॉम को स्वीकार किया और सब कोई हंसा, ये तो मीनिंग नहीं निकल रहा है। तो except Tom, everybody laughed except Tom. Next हम देखते हैं dash for Ram they all made it, dash for Ram they all made it. तो यहाँ पे देखिए एक्सेप्ट होगा या एक्सेप्ट होगा, इसमें भी एक्सेप्ट फाइंड फील करना है या एक्सेप्ट करना है। तो एक्सेप्ट फॉर राम यानी राम के सिवाय दे ऑल मेड इट, सभी ने इसे बनाया। तो एक्सेप्ट फॉर राम, तो इसका जो होगा वो होगा except, except for Ram they all made it. Next हम लोग देखते हैं everything was everything was in good order dash the boots, except होगा या एक्सेप्ट होगा। तो everything was in good order यानी सारे जो चीज़ थे वो सारे ऑर्डर में थे, डैश द बूट्स यानी बूट्स के सिवाय। तो यहाँ पे यही सेंस निकल रहा है, तो इसका जो होगा except, E X C E P T except होगा, यानी बूट्स के सिवाय, यहाँ पे बूट्स के यानी जो बूट्स मिस होता है जो भी हो उसके सिवाय जा जो भी कुछ था वो सारे ऑर्डर में था। तो इसका जो इन मीनिंग निकल रहा है तो यही निकल रहा है, तो इसका हो जाएगा एक्सेप्ट। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं I dash the offer after due to consideration, I dash the offer, I dash the offer after due to consideration. तो कंसिड्रेशन तो इसका देखिए इसमें हम लोग को फील करना एक्सेप्टेड होगा या एक्सेप्टेड होगा, तो इसका जो होगा वो होगा एक्सेप्टेड। मैंने विचार के कारण प्रस्ताव स्वीकार कर लिया, I accepted the offer after due to consideration. तो चलिए हम लोग का जो कंफ्यूजिंग वर्ड था, ये डेली कंफ्यूजिंग जो वर्ड है जिसका देखने में तो उसका उच्चारण सही सही निकल रहा है लेकिन उसका मीनिंग अलग अलग होता है, उसे हम लोग टेन डेली करेंगे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्या है आगे question, arrange the given sentence. जो भी सेंटेंस है उसे अरेंज करना है। तो ग्रीड इज रिगार्डेड एज, देखिए वीडियो को पॉज कीजिए क्योंकि आपका एक जंबल वर्ड्स आएगा यानी सेंटेंस को अरेंज करने के लिए आएगा। तो greed is regarded as dash on the other people, तो क्या होगा, possible ruinous and because it has destructive effects या इमोरल बिहेवियर। तो देखिए हम लोग पढ़ेंगे greed is regarded as immoral behaviour.
Immoral behaviour because it has destruct it has possible ruinous ruinous and destructive effects on the other people. देखिए यहाँ पे सेंटेंस का जो सेंस है वो सीधा डायरेक्ट निकल रहा है। ग्रीड मीन्स होता है लालच। Greed is regarded as immoral behaviour destructive because, देखिए एस के बाद आपका क्यू आएगा। Greed is regarded as immoral behaviour because it has possible ruinous and destructive effects on the other people. तो जी आपका जो इसमें पी क्यू आर एस में जो करेक्ट होगा वो X Q S Q P R. तो एस क्यू पी आर जो आपका करेक्ट है वो हो गया सी। देखिए आपको इससे अभ्यास यानी प्रैक्टिस करने से ही आपको पता चलेगा, आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट होगा। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा, जंबल वर्ड्स आप प्रैक्टिस कीजिए। देखिए यहाँ पे एक दूसरे से कोई कीवर्ड दिया रहता है जिसे आप आराम से इसमें फिल कर सकते हैं। तो देखिए greed is regarded as immoral behaviour because it has destructive effects, possible ruinous and destructive effects on the other people. तो देखिए यहाँ पे जो होगा आपका अरेंज द गिवन सेंटेंस वो अरेंज हो गया। हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देखिए आपका जो है वो सारा कंप्लीट हो गया। Synonyms, one word, idiom, phrase, jumble words और जो कंफ्यूज वर्ड करता है वो सारे। तो अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखिए subscribe now SPD online study, like and share कीजिए। Thanking you watching for this video. इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।